Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 3 मार्च का Current Affairs देखेंगे। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का Current Affairs देखेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले Current Affairs का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, भारतीय टेनिस इतिहास पर लिखी गई नवीनतम पुस्तक Advantage India the story of Indian tennis के लेखक कौन हैं? अनिंद्या दत्ता। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में किस बैंक को शामिल किया गया? फिनो पेमेंट्स बैंक को। इसका मुख्यालय मुंबई में है। भारत में महिलाओं का शीर्ष football league Hero Indian women league 2020-21 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? इस बार का आयोजन किया जाएगा उड़ीसा में। निम्न में से किस वरिष्ठ साहित्यकार को 2019 के लिए भारत भारती सम्मान से सम्मानित किया गया है? डॉक्टर सूर्यबाला को। ये पुरस्कार उत्तर प्रदेश द्वारा दिया जाता है। हाल ही में शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया गया? 1 मार्च को। किस कंप्यूटर निर्माता कंपनी ने समुद्री प्लास्टिक कचरे का उपयोग करके अपना पहला कंप्यूटर विकसित किया है? एचपी ने। किस केंद्रीय मंत्री ने हाल ही में सुगम्य भारत ऐप लॉन्च किया? थावर चंद गहलोत ने। ये केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं। सोफिया में आयोजित, सोफिया बुल्गारिया की कैपिटल है, तो सोफिया में आयोजित बहत्तरवें स्ट्रैंडजा मेमोरियल मुक्केबाजी टूर्नामेंट 2021 में दीपक कुमार ने कौन सा पदक जीता? Silver medal. भारतीय महिला रेसलर विनेश फोगाट ने कीव में आयोजित आउटस्टैंडिंग यूक्रेन कुश्ती एंड कोच मेमोरियल टूर्नामेंट 2021 में कौन सा पदक जीता? इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। कीव यूक्रेन की कैपिटल है। 28 फरवरी 2021 को अठहत्तरवें गोल्डन ग्लोब पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ मोशन फिल्म ड्रामा का पुरस्कार किस फिल्म ने जीता? नोमैडलैंड ने। तो आप चलिए आज का Current Affairs देखते हैं। और फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें कि साल 2020 का बेस्ट Current Affairs का पीडीएफ मटेरियल उपलब्ध है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। इस पीडीएफ में जनवरी से लेकर दिसंबर तक के लगभग सारे टॉपिक कवर किए गए हैं और टोटल प्रश्न 1500 से ज़्यादा हैं। तो ये आपके लिए बेस्ट है किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। साथ साथ में जीके साइंस का भी पीडीएफ उपलब्ध है, सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में किस देश को कैंसर उपचार के लिए एक उन्नत टेलीकोबाल्ट मशीन भाभाट्रॉन सेकेंड दान दिया है? भाभाट्रॉन जो मशीन है ये कैंसर उपचार के लिए इस्तेमाल किया जाता है और हाल ही में भारत ने मेडागास्कर को दान में दिया है। इसके साथ साथ मेडागास्कर जो है काफ़ी ज़्यादा सूखा से प्रभावित हुआ है। इसके कारण भारत इसे 1000 मीट्रिक टन चावल, साथ साथ में एक दवा है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, उस दवा की 1 लाख गोलियां आज ही रवाना की जाएंगी 3 मार्च को मेडागास्कर के लिए। इसे भी नोट करिएगा, ठीक है। और भारत ने कुछ दिन पहले ही म्यांमार को अपना एक पनडुब्बी दान में दिया था, यानी फ्री में दिया था, आईएनएस सिंधुवीर, ठीक है। मेडागास्कर की बात करें तो ये ईस्ट अफ्रीकन आइलैंड कंट्री है। इसकी राजधानी है एंटानानारिवो। यहाँ के राष्ट्रपति हैं एंड्री राजोइलिना, प्रधानमंत्री हैं क्रिश्चियन क्या बोलेंगे इसको? नेतासे। संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है एरियारी। कोवैक्स पहल के तहत कोविड नाइन्टीन टीका पाने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो ये जो पहल है, इस पहल के तहत दुनिया के गरीब देशों को मुफ्त में कोविड नाइन्टीन टीका दिया जा रहा है। पहल का नाम ध्यान में रखिए, कोवैक्स पहल। तो इस पहल के तहत विश्व में पहला देश बन गया है घाना, जिसे कोविड नाइन्टीन टीका उपलब्ध कराया गया है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। तो घाना को सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा बनाई गई ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन की छः लाख गोलियां डिलीवरी की गई हैं। Serum Institute of India Oxford और एस्ट्राजेनेका के सहयोग से जो वैक्सीन का निर्माण कर रहा है, उस वैक्सीन का नाम है भारत में कोविशील्ड। इसका अन्य नाम है ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन, ध्यान में रखिएगा। इंस्टीट्यूट, सीरम इंस्टीट्यूट जो है ये विश्व का सबसे बड़ा वैक्सीन निर्माता कंपनी है, ये पुणे में है। वर्तमान में इसके सीईओ हैं अदार पूनावाला। तो गरीब देशों के लिए टीका बनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र की एजेंसियों ने अलग-अलग कंपनियों के साथ समझौता किया है। तो इसी कड़ी में यूनिसेफ ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के साथ समझौता किया है और सीरम इंस्टीट्यूट दुनिया के गरीब देशों को टीका उपलब्ध करा रहा है। और ये जो पहल है कोवैक्स पहल, इसका नेतृत्व कर रहा है डब्ल्यू एच ओ, गावी जो कि एक टीका समूह है, और महामारी तैयारी के लिए गठबंधन सेपी इसका नेतृत्व कर रहा है। ठीक है, भारत में दो टीकों की आपातकालीन यूज की मंजूरी दी गई है, कोविशील्ड और कोवैक्सीन। कोविशील्ड का निर्माण कर रहा है सीरम इंस्टीट्यूट और कोवैक्सीन का निर्माण कर रहा है भारत बायोटेक। भारत में 16 जनवरी 2021 को टीकाकरण अभियान की शुरुआत की गई थी, कोविड नाइन्टीन टीकाकरण। ठीक है, घाना की राजधानी है अकरा। यहाँ के राष्ट्रपति हैं नाना अकुफो एद्दो। संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है सेडी। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने आर्कटिक की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए अपना पहला उपग्रह आर्कटिका एम लॉन्च किया है? तो आर्कटिक की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए रूस ने हाल ही में अपना पहला उपग्रह लॉन्च किया है। इस उपग्रह का नाम है आर्कटिका एम। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। तो ये उपग्रह रूसी अंतरिक्ष एजेंसी रॉसकॉस्मोस द्वारा 28 जनवरी 2021 को कजाकिस्तान के बैकोनूर कोस्मोड्रोम स्पेस सेंटर से सोयूज 2.1 बी रॉकेट से लॉन्च किया गया। तो यहाँ पे एक चीज़ नोट करिए, रूस की अंतरिक्ष एजेंसी का क्या नाम है? रॉसकॉस्मोस। जैसे भारत की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है इसरो और अमेरिका की नासा।
रूस की राजधानी है मॉस्को, राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। वहाँ पर वहाँ की संसद ने एक विधेयक पारित किया है, इसके अनुसार ये 2036 तक राष्ट्रपति बने रहेंगे। वर्तमान में इनका चौथा कार्यकाल चल रहा है जो कि 2024 में समाप्त होगा और अगले दो कार्यकाल तक ये राष्ट्रपति बने रहेंगे। प्रधानमंत्री हैं मिखाइल मिशुस्टिन। यहाँ की संसद का नाम है ड्यूमा और मुद्रा का नाम है रशियन रूबल। नेक्स्ट, वरिष्ठ राजनयिक मनप्रीत वोहरा को किस देश में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो मनप्रीत वोहरा को ऑस्ट्रेलिया में भारत का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। इससे पहले मनप्रीत वोहरा मेक्सिको में भारत के राजदूत थे और इन्हें ऑस्ट्रेलिया में गीतेश शर्मा की जगह नियुक्त किया गया है। ठीक है, उच्चायुक्त और राजदूत दोनों का काम सेम ही होता है, बशर्ते इतना ध्यान में रखिए, उच्चायुक्त जो राष्ट्रमंडल देश होते हैं वहाँ पर उच्चायुक्त की नियुक्ति की जाती है और जो राष्ट्रमंडल के सदस्य देश नहीं है वहाँ पर राजदूत की नियुक्ति की जाती है। राष्ट्रमंडल देश किसे कहा जाता है? तो जो भी देश ब्रिटेन से आज़ाद हुआ है उसे राष्ट्रमंडल देश कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो यहाँ की राजधानी है कैनबरा, प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन, संसद का नाम है फेडरल पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है डॉलर। एंटोनियो गुटेरेस ने किस भारतीय अर्थशास्त्री को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के न्यूयॉर्क कार्यालय के सहायक महासचिव एवं प्रमुख नियुक्त किया है? तो यूएनईपी का मुख्यालय वैसे नैरोबी में है, लेकिन इसका जो ऑफिस है न्यूयॉर्क में, उसी ऑफिस की सहायक महासचिव और प्रमुख बनी है लिगिया नोरोन्हा। ये भारतीय अर्थशास्त्री हैं। इनकी नियुक्ति किसने की है? संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने। और लिगिया नोरोन्हा को भारतीय अर्थशास्त्री सत्या त्रिपाठी की जगह नियुक्त किया गया है। नोरोन्हा इससे पहले 2014 से नैरोबी में यूएनईपी के आर्थिक विभाग में बतौर निदेशक के रूप में काम किया। और एंटोनियो गुटेरेस जो कि संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं, उन्होंने हाल ही में एक और भारतीय को नियुक्त किया था। इनका नाम है उषा राव मोनारी। इन्हें यूएनडीपी का अवर महासचिव और सहायक प्रशासक नियुक्त किया है। ठीक है, यूएनडीपी यानी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, United Nation Development Programme. UNEP की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। स्थापना हुई थी 5 जून उन्नीस सौ बहत्तर को। मुख्यालय नैरोबी में है। कार्यकारी निदेशक हैं इंगेर एंडरसन, ये डेनमार्क के हैं। संसद ने दो सार्वजनिक टीवी चैनलों लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को विलय करके किस नाम से एक नया चैनल शुरू किया है? तो लोकसभा टीवी जो कि संसद में लोकसभा को कवर करता था और राज्यसभा टीवी जो कि राज्यसभा के बैठक को कवर करता था, इन दोनों का विलय कर दिया गया है और एक नया चैनल शुरू किया गया है। इसका नाम है Sansad TV. Option B right answer है। ठीक है, और संसद टीवी जो नया नाम है, इसके सीईओ कौन बने हैं? इसके नए सीईओ नियुक्त हुए हैं रवि कपूर, ठीक है। बता दें कि प्रसार भारती के सीईओ ए सूर्य प्रकाश की अध्यक्षता वाली विशेषज्ञ समिति ने इन दोनों चैनलों की विलय की सिफारिश की थी 2019 में, जो कि सरकार ने एक्सेप्ट कर लिया है। अब जान लेते हैं हम लोकसभा और राज्यसभा के बारे में। तो लोकसभा में मैक्सिमम सीटों की संख्या हुआ करती थी पाँच सौ बावन, लेकिन अब दो सीट घटा दीजिए, 550 है मैक्सिमम सीट, लेकिन वर्तमान में सीटों की संख्या 543। पहले 545 हुआ करती थी। दो सीट जो रिजर्व हुआ करता था एंग्लो इंडियन के लिए, उसे खत्म कर दिया गया जनवरी 2020 में। तो संवैधानिक संशोधन किया गया था, 104वां संवैधानिक संशोधन, उसी के तहत एंग्लो इंडियन के लिए जो रिजर्व सीट था उसे खत्म कर दिया गया है, ठीक है। तो लोकसभा में वर्तमान में सीटों की संख्या कितनी है? 543 है। लोकसभा के अध्यक्ष हैं ओम बिरला, महासचिव हैं उत्पल कुमार सिंह। इनकी नियुक्ति हाल ही में कुछ दिन पहले की गई है। राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा में मैक्सिमम सीट हो सकते हैं 250, वर्तमान में सीटों की संख्या है 245। इसमें से 12 सीट पर राष्ट्रपति द्वारा अलग-अलग क्षेत्रों से मनोनीत किए जाते हैं और राज्यों से आते हैं 233 सीटों पर चुनकर, ठीक है। राज्यसभा के सभापति कौन है? वेंकैया नायडू हैं। उपराष्ट्रपति होता है सभापति। राज्यसभा के वर्तमान में उपाध्यक्ष हैं यानी उपसभापति हैं हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा के महासचिव हैं देश दीपक वर्मा। कंपाला में आयोजित युगांडा इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट 2021 में पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? इस टूर्नामेंट में पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीते Varun Kapoor. Option C right answer है। इन्होंने किसको हराया? हम वतन खिलाड़ी शंकर मुथुसामी को इन्होंने हराया और पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीत लिया है। इस टूर्नामेंट में पुरुष एकल वर्ग और महिला एकल वर्ग का खिताब भारत ने ही जीता, ठीक है। वहीं महिला एकल वर्ग में ये खिताब जीती मालविका बंसोड़ और इन्होंने भी हम वतन अनुपमा उपाध्याय को हराया फाइनल में। युगांडा की बात करें तो ये अफ्रीकी देश है, इसके राजधानी है कंपाला। राष्ट्रपति हैं योवेरी मुसेवेनी, संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है शिलिंग। शिलिंग जो मुद्रा है और भी अफ्रीकी देशों में चलती है, जैसे कि केन्या, सोमालिया और तंजानिया। 1 मार्च 2021 से 7 दिवसीय जन औषधि दिवस समारोह का कौन सा संस्करण शुरू हुआ है? हर साल 7 मार्च को जन औषधि दिवस मनाया जाता है। इसी अवसर पर 1 मार्च से ही इस समारोह का आयोजन शुरू कर दिया गया है। इसका ये तीसरा संस्करण है, यानी इस दिवस का ये तीसरा संस्करण है, ठीक है। और ये जो समारोह का आयोजन किया जा रहा है 1 मार्च से 7 मार्च के बीच में, इस समारोह के दौरान देश भर में स्वास्थ्य जांच शिविर तथा जन औषधि पर चर्चा आदि गतिविधियों का आयोजन किया जाएगा। तो हर साल 7 मार्च को जन औषधि दिवस मनाया जाता है और इस साल का थीम है सेवा भी रोजगार भी। आप सभी को याद दिला दें, हैशटैग मोदी रोजगार दो, इस कैंपेन को जारी रखिए आप लोग और ये जो हैशटैग है इसे शेयर करते रहिए। जब तक आप लोगों की नियुक्ति ना हो जाए तब तक इस कैंपेन को कंटिन्यू रखना है, ठंडा नहीं पड़ना है। एकदम से कान खोलकर सुनिए, याद रखिएगा इस बात को, हैशटैग मोदी रोजगार दो, ठीक है। और ये जो दिवस है जन औषधि दिवस, ये भारतीय जन औषधि परियोजना की कार्यान्वयन agency bureau of pharma PSU of India द्वारा मनाया जाता है। वाइस एडमिरल अतुल कुमार जैन की जगह पूर्वी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief कौन नियुक्त हुए हैं? तो पूर्वी नौसेना कमान के नए प्रमुख बनाए गए हैं Ajendra Bahadur Singh. Option A right answer है। अजेंद्र बहादुर सिंह को किसकी जगह नियुक्त किया गया है? अतुल कुमार जैन की जगह। वहीं अतुल कुमार जैन को नई दिल्ली में एकीकृत रक्षा स्टाफ के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। पूर्वी नौसेना कमान का मुख्यालय कहाँ पर है? विशाखापट्टनम में है। वहीं भारतीय नौसेना की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 26 जनवरी 1950 को। वहीं रॉयल इंडियन नेवी के नाम से इसकी स्थापना की गई थी 1612 में। नौसेना दिवस हर साल 4 दिसंबर को मनाया जाता है। 4 ही दिसंबर को क्यों? क्योंकि 4 दिसंबर 1971 को भारत पाक युद्ध के दौरान ऑपरेशन ट्राइडेंट सफल हुआ था। भारतीय नौसेना का मुख्यालय नई दिल्ली में है। कमांडर इन चीफ, तीनों सेनाओं का कमांडर इन चीफ होता है राष्ट्रपति। वर्तमान में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हैं। Chief of the naval staff हैं Karambir Singh. Vice chief of the naval staff हैं G Ashok Kumar. Deputy chief of the naval staff हैं एम एस पवार। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य सचिव कौन बने हैं? तो भारत के नए चीफ सेक्रेटरी बनाए गए हैं Arun Kumar Singh. Option A right answer है। अरुण कुमार सिंह को दीपक कुमार की जगह नियुक्त किया गया है। वहीं दीपक कुमार को अब बिहार में मुख्यमंत्री का प्रधान सचिव बनाया गया है, ठीक है। वहीं जो ऑप्शन सी नंबर पे है, ध्यान रखिए, वी पी जॉय, इन्हें केरल का मुख्य सचिव बनाया गया है और वी पी जॉय को विश्वास मेहता की जगह नियुक्त किया गया है और विश्वास मेहता हाल ही में रिटायर हो गए हैं। बिहार की बात करें तो तीन राज्यों से इसकी सीमा लगती है, उत्तर प्रदेश, झारखंड और पश्चिम बंगाल। इसका गठन हुआ था 22 मार्च 1912 को। राज्य का दर्जा दिया गया 26 जनवरी 1950 को। जिलों की संख्या 38। पटना राजधानी है, मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, राज्यपाल हैं फागू चौहान, मुख्य न्यायाधीश हैं संजय करोल। यहाँ का हाई कोर्ट पटना में है। लोकसभा सीट 40, राज्यसभा सीट 16, विधानसभा सीट 243। विधान परिषद भी है जिसकी सीट की संख्या 75 है। राजकीय पशु बैल, राजकीय पक्षी गौरैया, राजकीय वृक्ष पीपल।
दिल्ली का भी राजकीय पक्षी गौरैया है, ठीक है। राजकीय फल आम, राजकीय फूल गेंदा। जाट जाटिन झिझिया तथा पंवरिया यहाँ का लोक नृत्य है। वाल्मीकि नेशनल पार्क है एक। इसके अलावा भीम बांध वन्यजीव अभयारण्य, कंवर झील वन्यजीव अभयारण्य, कैमूर वन्यजीव अभयारण्य, विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन वन्यजीव अभयारण्य तथा पंत वन्यजीव अभयारण्य सभी बिहार में हैं। तो फ्रेंड्स, यह था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, समुद्र के भीतर वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का इस्तेमाल किया जाता है? इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी, इस यंत्र का नाम है सोनार। दूसरा क्वेश्चन था, निम्न में से कौन सी युक्ति रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित करती है? इसका आंसर बहुत सारे लोगों ने गलत दिया था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, मोमबत्ती, ठीक है। मोमबत्ती और जलता हुआ कोयला, ये दोनों रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। वहीं ऑप्शन में और भी नाम है, विद्युत बल्ब, विद्युत बल्ब और विद्युत हीटर, इन दोनों यंत्र का एक ही काम है, विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित करना। वहीं विद्युत सेल जो है, इसका काम है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना। अब चलिए आज का पहला क्विज है, जे जे थॉम्सन को डैश की खोज के लिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला था। यह 2019 में एक एग्जाम में पूछा हुआ था, शायद एसएससी के। दूसरा क्वेश्चन है, एक अश्व शक्ति यानी हॉर्स पावर कितने के बराबर होता है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।